नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube channel rare facts में। वीडियो में आज हम बात करेंगे kandmool के बारे में। kandmool को कई जगहों पर ramphal भी कहा जाता है। इसके पीछे कहानी है कि भगवान राम ने अपने वनवास के दौरान इसे ही खाया था। दरअसल ये एक जंगली फल है जिसे लोग अपने खेतों में लगाते तो नहीं है, परंतु कहीं-कहीं पर इसका पेड़ अपने आप ही उगाता है। पर इस जंगली फल के कई ऐसे आयुर्वेदिक लाभ होते हैं जो कि आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद है। kandmool phal को खाने से बात करें तो इसमें विटामिन सी, कैल्शियम, आयरन और कुछ फाइटो nutrients होते हैं जो कि इन सबसे भरपूर है। इसे वे लोग ज़्यादा खाते हैं जिन्हें जोड़ों में दर्द, गठिया जैसी समस्याएं होती है। इसके अलावा ये इम्यूनिटी बूस्टर फल भी होते हैं जिसे आप सर्दी जुकाम में भी खा सकते हैं। दोस्तों, kandmool उन खाने योग्य पदार्थों को कहा जाता है जो जड़ के रूप में होते हैं। इन्हें उबालकर या भूनकर खाया जाता है। पुरातन काल में kandmool की अनेक प्रजातियां पाई जाती थी जो अब दुर्लभ हो गई है। इनमें से अनेक प्रजातियां अब नष्ट भी हो चुकी है क्योंकि जंगल कम होते जा रहे हैं। इस कारण kandmool की बची हुई प्रजातियां भी बड़ी तेजी से विलुप्त होती जा रही है। kandmool की वर्तमान प्रजातियों में शकरकंद, अरबी, आलू, गाजर, सलगम, मूली, रतालू, जमीकंद आदि है। भगवान राम ने अपने वनवास के समय जिस kandmool की एक प्रजाति को खाने में काम लिया था वही ramphal के नाम से जाना जाता है। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।